So hello friends, welcome back again with a fresh new video. एक कमेंट आया कि सर सप्लीमेंट सेफ है या नहीं है? अगर मैं height बढ़ाना चाहता हूं, आप कहते हो कि आप Long Looks लो, आप कहते हो कि क्रिएटिन लो, आप कहते हो कि वे प्रोटीन लो, बी सी डबल ए लो, मल्टीविटामिन लो, विटामिन ई का सप्लीमेंट लो, विटामिन सी का सप्लीमेंट लो, कैल्शियम लो, जिंक लो। तो अगर मैं ये सब लेता हूं तो क्या मुझे कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा? क्या बाद में जाके मुझे कुछ खतरा होगा? तो आज मैं इसके बारे आपको एक्सप्लेन करूंगा। एंड ये भी बहुत ज़्यादा कमेंट आता है या आपके दिमाग में ये सवाल जरूर होगा कि अगर मैं अश्वगंधा लेता हूं, अगर मैं शिलाजीत लेता हूं, तो क्या मेरा इससे height बढ़ जाएगा? तो इस वीडियो में मैं इसका आंसर देने वाला हूं। छोटा वीडियो है, काइंडली एंड तक देखना। मैं अभी एक टेस्ट कर रहा हूं, मैं एक हफ्ते तक छोटा वीडियो बनाऊंगा। आप लोग कैसा रिस्पॉन्स दिखा रहे हैं मैं वो देखना चाहता हूं। मैं लंबा वीडियो बनाता हूं, छोटा वीडियो भी बनाऊंगा, ठीक है। तो मैं देखता हूं कि आपका रिस्पॉन्स कैसा रहता है, आप वीडियो को कितना देरी तक देख रहे हैं। तो काइंडली इस वीडियो को एंड तक देखना, उसी के हिसाब से आपके लिए वीडियो आने वाला है। एंड जिनको भी height बढ़ाना है, मेरे से ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना है height बढ़ाने के लिए, उसके लिए आप मेरा मेल आईडी पे जरूर कांटेक्ट करें। height का ट्रेनिंग दिया जाता है थ्रू व्हाट्सएप, व्हाट्सएप के थ्रू ट्रेनिंग दिया जाता है, व्हाट्सएप चैट फैसिलिटी। एंड आप अपने घर बैठे मेरे से ट्रेनिंग ले सकते हो एंड height के लिए गाइडेंस ले सकते हो, ताकि आप अपना height को बढ़ा सके, साथ ही साथ आपका हेल्थ अच्छा हो। बिकॉज मेरा फर्स्ट प्रायोरिटी है कि आपका हेल्थ अच्छा हो। हेल्थ अच्छा होगा तो height बढ़ाने के जो प्रोसेस है बहुत ईजी हो जाता है। एंड अगर आपका हेल्थ खराब रहेगा, आपका बॉडी में फैट ज़्यादा है, बॉडी में कुछ भी प्रॉब्लम है, ये आपका height को बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपैक्ट करता है। तो अगर ट्रेनिंग लेना है तो मेल आईडी पे कांटेक्ट करना। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले आपको ये चीज जानना है कि सप्लीमेंट क्या होता है एंड Supplements लिया क्यों जाता है। जो चीज आप अपना फूड से ले नहीं पा रहे हो उसको सप्लीमेंट किया जाता है। सपोज कोई बोर्ड एग्जाम देता है एंड किसी एक सब्जेक्ट में फेल करता है, तो उस सब्जेक्ट का एक सप्लीमेंट्री एग्जाम होता है, उसी सब्जेक्ट का एक सप्लीमेंट्री एग्जाम होता है। पूरा हर सब्जेक्ट को उसको एग्जाम फिर से देना नहीं पड़ता, बस एक ही सब्जेक्ट का। तो सपोज आप अपना बॉडी को प्रोटीन देना चाहते हैं, आपको डेली चाहिए 100 ग्राम प्रोटीन। एक अंडा में 6 ग्राम प्रोटीन होता है, 100 ग्राम चिकन ब्रेस्ट में 24 ग्राम प्रोटीन होता है, 100 ग्राम सोया चंक्स में 52 ग्राम प्रोटीन रहता है। तो इस हिसाब से सपोज आपको डेली 100 ग्राम प्रोटीन चाहिए, आप अंडा से प्रोटीन ले रहे हैं, आप चिकन से प्रोटीन ले रहे हैं, आप राजमा से प्रोटीन ले रहे हैं, लेकिन आप 80 ग्राम ही डेली प्रोटीन ले पा रहे हैं। तो अगर आप एक्स्ट्रा 20 ग्राम्स प्रोटीन नहीं देंगे तो आपका जो डेली प्रोटीन रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल नहीं होगा।
तो अगर आप एक वे प्रोटीन ले लेते हो एंड उसका एक स्पून लेते हो तो आपको 24 ग्राम्स प्रोटीन मिलता है। मतलब अगर आप 24 ग्राम्स प्रोटीन ले लेते हो तो फिर आप 100 ग्राम का बाउंड्री को पार करते हो, जिससे आपका बॉडी ग्रो कर पाएगा। अगर आप 100 से नीचे लेंगे तो आपका ग्रोथ प्रोसेस स्लो हो जाएगा या स्टॉप रहेगा, आपका बॉडी ग्रो नहीं कर पाएगा। एंड अगर आप 100 को पार करते हो आपको ग्रो करने में बहुत आसानी होगा। इसीलिए सप्लीमेंट लिया जाता है। जो चीज आप फूड से ले नहीं पा रहे हैं उसको सप्लीमेंट किया जाता है। अगर आप थ्रू फूड आप 100 ग्राम प्रोटीन ले रहे हैं तो आपको वे प्रोटीन का कोई भी जरूरत नहीं है। अगर आपका डाइट बहुत अच्छा है, आप हर तरह का फ्रूट्स खा रहे हैं, वेजिटेबल्स खा रहे हैं एंड आपको एनफ विटामिन्स एंड मिनरल्स मिल रहा है, फिर आपको मल्टीविटामिन का जरूरत नहीं है। लेकिन जो हमारा डेली लाइफस्टाइल रहता है एंड जो लोग ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटीज़ करते हैं height बढ़ाने के लिए, ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, उनका रिक्वायरमेंट डबल से ट्रिपल हो जाता है एक नॉर्मल इंसान के तुलना में। एक नॉर्मल इंसान के कंपैरिजन में आपका रिक्वायरमेंट डबल से ट्रिपल हो जाता है। आप अपना प्रोटीन रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर पाते हैं, जितना विटामिन चाहिए, जितना मिनरल्स चाहिए, अदर न्यूट्रिएंट्स चाहिए बॉडी को, वो आप फुलफिल नहीं कर पाते हैं। किसी को जिंक का डिफिशियंसी होता है, किसी को कैल्शियम को जाता है, किसी को विटामिन डी थ्री, किसी को प्रोटीन का, किसी का गुड फैट्स, किसी का ओमेगा थ्री फैटी एसिड। ये आपका जो मशीन है, ये आपका बॉडी, ये मशीन है। जब तक आप इसको पूरा सामान, पूरा रिसोर्सेस नहीं देंगे, ये अपना 100% कैपेसिटी से काम नहीं कर पाएगा। एंड आप लोग स्टूडेंट हो, आपको डाइट का उतना नॉलेज नहीं है, एंड इतना दिन जो आप करते आ रहे हो अपना बॉडी के साथ, आप अपना प्रोटीन रिक्वायरमेंट का 10% नहीं देते हो, आप अपना बॉडी का विटामिन्स एंड मिनरल्स का जो रिक्वायरमेंट है उसका 10% नहीं देते हो, 90% तो छोड़ो, आप 10% नहीं देते हो। एंड इसीलिए आज आपका ये हाल है, आपका height उतना नहीं बढ़ा। अब आप कहेंगे कि मेरा दोस्त का height 6 फीट है, वो तो उतना अच्छा डाइट लेता नहीं है, फिर उसका height इतना क्यों है? उसका height 7 फीट होना चाहिए था, बिकॉज उसका जेनेटिक्स इतना अच्छा, उसका height 7 फीट होना चाहिए था। आपका जेनेटिक्स उतना अच्छा नहीं है एज कंपेयर टू हिम, तो इसीलिए आपका height यहाँ पे है। तो आप अपना height से 7-8 इंच 10 इंचेस एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हो अगर आप अपना रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हैं। तो कोई भी अगर आप सप्लीमेंट ले रहे हो, ashwagandha, whey protein, zinc, calcium, कुछ भी सप्लीमेंट ले रहे हो, दीज आर हेल्थ सप्लीमेंट्स. इसका काम ये कि आपका हेल्थ को ठीक करे। सपोज आप कॉम्प्लान ले रहे हैं, कॉम्प्लान में लिखा रहता है कि ये आपका height को टू एक्स स्पीड से बढ़ाता है। क्यों लिखा रहता है? Because Complan is a source of protein, विटामिन्स एंड मिनरल्स। लेकिन कॉम्प्लान में जितना प्रोटीन पाया जाता है, जितना विटामिन्स दिया जाता है, वो आपका बॉडी रिक्वायरमेंट का ओनली 5% है। तो बहुत लोग बस कॉम्प्लान पीते रहते हैं कि मेरा इससे height बढ़ जाएगा। कॉम्प्लान में वो सारा न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट है जो आपका height growth के लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन कॉम्प्लान आपको उतना देता नहीं है जितना चाहिए होता है। अगर कॉम्प्लान वही सब चीज थोड़ा ज्यादा क्वांटिटी में देता तो आपका height growth जर्नी बहुत आसान हो जाता है। कॉम्प्लान क्या देता है आपको जानते हो? पर 100 ग्राम अगर आप 100 ग्राम कॉम्प्लान कंज्यूम करते हो तो आपको वहां पे 11 ग्राम्स प्रोटीन मिल रहा है। आप डेली 100 ग्राम तो नहीं खाएंगे, अगर आप पर डे 100 ग्राम कॉम्प्लान खाते हो तो वो डिब्बा आपका 4 दिन में खत्म हो जाएगा। एंड पर 100 ग्राम आपको कितना प्रोटीन मिल रहा है? 11 ग्राम्स प्रोटीन, जो 2 अंडा के बराबर है, 2 अंडा से भी कम है। एंड कॉम्प्लान में जो लिखा हुआ है 11 ग्राम्स प्रोटीन, क्या पता उसमें 11 ग्राम प्रोटीन है या नहीं है। मे बी उसमें 6-7 ग्राम प्रोटीन है, आपको लग रहा है कि उसमें 11 ग्राम प्रोटीन है। लेकिन अगर आप अंडा खा रहे हो तो पर अंडा में 6 से 7 ग्राम, ग्राम प्रोटीन रहता है। तो अगर आप 2 अंडा खा रहे हो तो आपको पता है कि हाँ इसमें 12 ग्राम प्रोटीन मिल रहा है, लेकिन कॉम्प्लान के अंदर आपको 12 ग्राम प्रोटीन मिल रहा है या नहीं है वो आपको पता नहीं है। कॉम्प्लान में आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ विटामिन मिल रहा है, मिनरल्स मिल रहा है, लेकिन कितना मिल रहा है वो आपको पता नहीं है। उसी तरीके से वे प्रोटीन, वे प्रोटीन का काम क्या है? आपका बॉडी को प्रोटीन देना। अब आप लोग सोचते हैं कि वे प्रोटीन खाने से मसल बन जाएगा, मसल ग्रोथ में हेल्प करता है, आपका बॉडी रिकवरी में हेल्प करता है, आपका height बढ़ने में हेल्प करता है। This is just a protein. Protein हर किसी को चाहिए होता है, चाहे उसको मसल बिल्ड करना हो, चाहे उसको एक हेल्दी लाइफस्टाइल लीड करना हो, चाहे उसको कुछ भी करना हो, प्रोटीन चाहिए हर किसी को। तो आपको height बढ़ाना है, मसल बिल्डिंग करना है या स्वस्थ रहना है, हर किसी को प्रोटीन चाहिए। कैल्शियम हर किसी का रिक्वायरमेंट होता है, जिंक हर किसी का रिक्वायरमेंट होता है। अश्वगंधा लेने से क्या होता है? आपका स्ट्रेस लेवल डाउन होता है। तो अगर आप अश्वगंधा लेते हो तो आपका स्ट्रेस कम होगा। अब आप ये कहेंगे क्या मैं अश्वगंधा से अपना height को बढ़ा सकता हूं? अश्वगंधा से बस आपका स्ट्रेस कम हो रहा है। अब खाली आप अश्वगंधा खा रहे हैं फिर सोच रहे हैं height बढ़ जाएगा, क्या बढ़ेगा? आप अपना प्रोटीन का ध्यान रख रहे हो, आप अपना बाकी चीज का ध्यान रख रहे हो, आपको हर एक चीज का ध्यान रखना है। अगर आप हर एक चीज को सही तरीके से करते हैं तभी आपका height बढ़ेगा। Supplements are totally safe, लेकिन आपको बस सप्लीमेंट के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना है। आप अपना प्रोटीन गोल, अपना बॉडी का रिक्वायरमेंट को किस तरीके से फुलफिल कर रहे हैं वो मैटर करता है। कहां से आ रहा मैटर नहीं करता है। अगर आप पूरा खाना से फूड से दे पा रहे हो then वही सही है, लेकिन हम लोग कर नहीं पाते हैं, उतना खाना पॉसिबल नहीं हो पाता है, because आजकल जो हमारा लाइफस्टाइल है बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो चुका है, उतना खाना पॉसिबल नहीं हो पाता। इसीलिए मल्टीविटामिन तो जरूर लेना चाहिए। प्रोटीन आप कर सकते हो, लेकिन विटामिन मिनरल्स आप कंप्लीट नहीं कर पाते हो। एंड अगर आपको height बढ़ाना है तो आप जिंक, कैल्शियम, फिर vitamin C, vitamin C supplement अगर लेते हो बहुत सस्ता आता है। उससे क्या होता है, आपका बॉडी में फ्री रेडिकल्स मर जाता है, टॉक्सिक एलिमेंट बाहर निकलता है, आपका इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग होता है, तो ये आपका height growth में बूस्ट देता है। तो अगर आप Supplements को ऐड करते हो, आपके पास पैसा है, आप अफोर्ड कर सकते हो, तो आपको जरूर ऐड करना चाहिए, because इसका जो हेल्थ बेनिफिट्स है ये आपको ग्रो करने में बहुत ज्यादा फायदा करेगा। ठीक है, तो आपका दिमाग में घुस गया कि supplements are totally safe, these are food supplements. अगर आप फूड से कर सकते हो तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो आप सप्लीमेंट का हेल्प ले सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंडेंट है टोटली। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड करना चाहता हूं, मिलता हूं नेक्स्ट एक जबरदस्त वीडियो के साथ। Until peace, bye, take care, love you all.